तो अगर आप किया की सोनेट या फिर सेल्टोस लेने का प्लान कर रहे हो तो मेक श्योर आप ये वीडियो पूरा देखो। तो यहाँ पे किया ने अपनी सोनेट और सेल्टोस के लाइनअप में एक और नया वेरिएंट लॉन्च कर दिया है। एंड आज के इस वीडियो में मैं आपसे उसी नए वेरिएंट से रिलेटेड सारी डिटेल्स शेयर करने वाला हूँ। तो स्वागत है आप सभी का चैनल पे और इस एक और नए वीडियो में। तो चलिए फिर बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले बस आपसे एक चीज़ ये कहूंगा कि भाई वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, रिसर्च से लेकर के वीडियो की शूट से लेकर के बाद में एडिटिंग और पोस्ट करने से लेकर के काफ़ी मेहनत लगती है, काफ़ी टाइम लगता है। तो मेक श्योर आप वीडियो से इंटरेक्ट करो, पसंद आ रहा है तो लाइक मार दो, नहीं पसंद आ रहा डिसलाइक मार दो, और क्या इंप्रूवमेंट की जा सकती है कॉमेंट में मेरे से शेयर करो। तो चलिए फिर बढ़ते हैं अपने मेन वीडियो की तरफ। तो किया ने अपने सोनेट और सेल्टोस दोनों के ही लाइनअप में एक नया वेरिएंट लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है GTX। And जैसा मैंने कहा कि इस वीडियो में मैं दोनों के बारे में बात करने वाला हूं, तो हम सबसे पहले बात करते हैं सोनेट के बारे में। तो Kia Sonet में ये जो GTX variant होने वाला है ये HTX plus और GTX plus के बीच में आएगा, यानी कि HTX plus के ऊपर आएगा और GTX plus के नीचे आएगा। तो यानी कि HTX plus में जो भी फीचर मिल रहे हैं हमारे को वो सारे फीचर्स तो उसमें मिलेंगे ही, बट उसके अलावा कुछ एडिशनल फीचर्स यहाँ पे ऑफर किए जा रहे हैं। तो क्या है वो एडिशनल फीचर्स? सबसे पहले तो इसमें हमारे को four way powered driver seat मिल जाएगी, एयर प्यूरिफायर मिल जाता है एंड क्रूज कंट्रोल ऑफर किया जा रहा है। एंड वहीं अब अगर बात करूं किया सेल्टोस की GTX variant की, तो ये जो है ये HTX plus and GTX plus S जो वेरिएंट आता है किया सेल्टोस का उसके बीच में आएगा। एंड किया सेल्टोस के इस GTX variant में हमारे को एडिशनली सबसे पहले तो लेवल टू अडास मिल जाता है, जो कि इससे पहले सिर्फ टॉप एंड वेरिएंट में ही मिलता था। पेनोरामिक सनरूफ मिल जाता है and ventilated front seats offer की जा रही हैं। एंड किया अपने इस सेल्टोस एंड सोनेट के GTX variant को इसके both petrol and diesel engine दोनों के साथ ऑफर कर रही है, बट सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ। तो पेट्रोल में तो हमारे को DCT transmission वाला गियर बॉक्स मिलेगा, बट वहीं अगर आप इसको डीजल में लेते हो तो वहां पे आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाला गियर बॉक्स मिलेगा। एंड बात करूं अब अगर इन दोनों के ही प्राइस की, तो सबसे पहले देखते हैं सोनेट को। तो जो सोनेट का GTX plus वाला वेरिएंट है पेट्रोल का, जो कि सेवन स्पीड की DCT transmission वाले गियर बॉक्स के साथ आएगा, इसकी price 13.71 lakh rupees ex showroom है। एंड वहीं अगर इसी सोनेट के GTX variant को आप डीजल में लेते हो, जो कि सिक्स स्पीड के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाले गियर बॉक्स के साथ आएगा, जो उसकी प्राइस है वो 14.56 लाख रुपीज एक्स शोरूम है। तो ये तो प्राइस हुई SONET GTX की। एंड अब अगर बढ़े Seltos GTX variant के प्राइस की, तो अगर आप इसको सेम वही पेट्रोल इंजन के साथ लेते हो जो कि सेवन स्पीड की DCT transmission के साथ आएगा, उसकी price 19 lakh rupees ex showroom है। वहीं अगर आप इसको डीजल में लेते हो जो कि अगेन सिक्स स्पीड के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन वाले गियर बॉक्स के साथ आएगा, तो इसकी भी price 19 lakh rupees ex showroom है। तो यहाँ पे किया ने अपने सेल्टोस के GTX variant को चाहे आप पेट्रोल में देखो या डीजल में, दोनों को ही 19 लाख रुपीस के एक्स शोरूम प्राइस में लॉन्च किया, यानी कि दोनों की प्राइसेस सेम है। तो ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है। तो अगर आप इन दोनों में से किसी एक वेरिएंट को चूज करते हो जहां पे पैसे आपको सेम देने हैं, एक जगह आपको डीजल इंजन मिल रहा है, एक जगह बस आपको पेट्रोल इंजन मिल रहा है, तो आप किसके साथ जाना चाहोगे? तो ये था एक short and simple summarise video about this GTX variant जो कि किया ने अपने सोनेट एंड सेल्टोस के लाइनअप में लॉन्च किया है। क्या राय है आपकी सोनेट एंड सेल्टोस के इस GTX variant को लेकर के, मुझसे आप कमेंट करके जरूर शेयर करना।
बाकी अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, नहीं पसंद आया तो भाई डिसलाइक मार देना। और अगर चैनल पे नए हो, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल. बाकी अगर वीडियो में कोई कमी रह गई तो कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।